यहां जाने लहसुन के साइड इपेक्ट्स यह सर्दी, उच्छ रक्चाप, उच्छ कोलिस्ट्रॉल और ऐसी अन्य समस्याओं जैसे स्वास्ति स्थितियों का याज कर सकता है हालांकि इसके कुछ साइड इपेक्ट्स भी हैं, जिनके बारे में हम जरूर जानना चाहिए लहसुन का इस्तेमाल लगभगधर भार्तिय रुसुई में बर्शों से किया जा रहा है यह हमारे देने का हार का एक बड़ा हिस्सा है लहसुन भार्तिय व्यंजनों में स्वात जोर देता है लहसुन आशदिय गुनों के लिए पेमस है पुराने वक्ट से लोग इसका उप्योग कई स्वास्ति समस्याओं के इलाज के लिए करते आ रहे हैं यह सर्दी, उच्छ रक्चाप, उच्छ कॉलस्ट्रॉल और ऐसी अन्य समस्याओं जैसे स्वास्ति स्थितियों का इलाज कर सकता है हाला कि इसके कुछ साइड एफेक्ट्स भी हैं जिनके बारे में हम जरूर जानना चाहिए लहसुन तब तक अच्छा है जब तक इसका सेवन एक सीमित मात्रा में किया जाए बहुत अधिक लहसुन का सेवन हमारे शरीर के लिए नुक्सान दायक हो सकता है यहां देखें लहसुन के कुछ दुश्प्रभाव एक, लहसुन में कुछ हेंजाइम होते हैं जो तबचा पर चिकते और खुझली का कारण बन सकते हैं इसके बहुत अधिक सेवन से बचें दो, बहुत अधिक लहसुन का सेवन करना दुरगंत का कारण बन सकता है लहसुन आपके सांसों में बद्धू पैदा कर सकता है लहसुन का सेवन करने के बाद माउट फ्रेशनर का उपयोगा वश्य करें तीन, लहसुन का अधिक सेवन गैस का कारण बन सकता है अधिक मात्रा में सेवन करने पर गैस, सूजन और 10 भी हो सकते हैं 4. बहुत च्यादा लहसुन का सेवन सिर्दर्ट का कारण भी बन सकता है अगर कच्चे रूप में इसका सेवन किया जाए यह सीधी सिर्दर्ट का कारण नहीं बनता है बलकि इस प्रक्रिया को ट्रिगर करता है जिससे सिर्दर्ट हो सकता है इसलिए किसी भी चीज का सेवन एक सीमित मात्रा में करना उच्छत रहता है